ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है बच्चों Vector Operations. इसके अंदर हम लोग क्या सीखने वाले हैं? वेक्टर अलजेब्रा। क्या सीखने वाले हैं? वेक्टर अलजेब्रा, मतलब वेक्टर को कैसे ऐड सब्ट्रैक्ट किया जाए या मल्टीप्लाई किया जाए। सबसे पहला, सबसे पहला टॉपिक है इसके अंदर, सबसे पहला टॉपिक है यहां पर multiplication of vector by scalar. सबसे पहला, किसी वेक्टर को अगर मैंने स्केलर से मल्टीप्लाई, अभी आपको स्केलर और वेक्टर पता है क्या होता है, है ना? तो किसी वेक्टर को अगर स्केलर से मल्टीप्लाई कर दिए तो क्या हो? तो यहां पर आप सिंपली देख सकते हो, ये मेरे पास एक वेक्टर है पी बार और इसको कोई मैंने स्केलर नंबर से मल्टीप्लाई कर दिया। ये एस मतलब यहां पर कोई भी स्केलर नंबर होगा, जैसे दो तीन चार पांच, ओके। तो अगर इससे मल्टीप्लाई करता हूं तो मुझे एक अनदर वेक्टर मिलेगा। क्या मिलेगा? अनदर वेक्टर मिलेगा। तो आपसे यही पूछा गया था, समझ आ रहा है? खैर हुआ नहीं था तो मैंने आपको हिंट दे दिया था, तो आपने लिख लिया होगा। हिंट क्या, पूरा आंसर ही बता दिया था। अच्छा एग्जाम्पल, ठीक है, तो लेट आया ना। सुनो, जैसे ये मेरे पास कोई वेक्टर है फोर आई कैप, ठीक है। अब ये वेक्टर है, कैसे पता चल रहा है? पता है कैसे पता चल रहा है? इसका मैग्नीट्यूड है और साथ में क्या है? यूनिट वेक्टर है। वेक्टर मैग्नीट्यूड भी है और उसका क्या है, तो मतलब it is a vector. अच्छा अगर मैं बोलूं बच्चों, ये मेरे पास कोई वेक्टर पी बार है, है ना, कौन है ये? पी बार है। अगर आपने इस पी बार को मान लो टू से मल्टीप्लाई कर दिया, किससे मल्टीप्लाई कर दिया? टू से, तो क्या होगा? Two into four i cap, समझ आ रहा है? बेसिकली ये कौन हो जाएगा? टू पी बार हो जाएगा, ऐसे बोलोगे ना आप। अच्छा टू फोर सा, अच्छा ये भी मैग्नीट्यूड भी और साथ में मतलब ये एक अनदर वेक्टर हो गया। कुछ आया समझ में कि नहीं आया? अच्छा एक और बात, अगर आप किसी वेक्टर को positive scalar multiple scalar number से मल्टीप्लाई करते तो जैसे फोर आई कैप किधर होगा? इधर पे। फोर आई कैप कहां होगा? यहां पर मैं एक वेक्टर बना देता हूं ऐसे, फोर आई कैप। ये इसका जो लेंथ है ना, ये बता रहा है कि चार है और ये आई कैप बता रहा है कि एक्स एक्सिस पर है। कहां पर है ये? अगर आप इसको दो से मल्टीप्लाई कर देते हो तो होने वाला क्या है? बढ़ जाएगा ना, तो इसका मैग्नीट्यूड बढ़ चुका है लेकिन डायरेक्शन सेम रहेगा। अंडरस्टूड? पॉजिटिव स्केलर से मल्टीप्लाई कर तो नेगेटिव भी कर दिया तो फिर उल्टा हो जाएगा डायरेक्शन, नेगेटिव से नंबर से मल्टीप्लाई कर दिया तो डायरेक्शन उल्टा हो जाएगा। समझ गए? हाँ।
Multiplying vector p bar by scalar quantity से s, क्या बोलते हैं हम लोग स्केलर क्वांटिटी को? S, yields another vector. ये क्या प्रोड्यूस करता है? एक अनदर वेक्टर प्रोड्यूस करता है। उसको इस तरीके से लिख सकते हैं, let us write like this,
सर अगर नेगेटिव टू रहता तो अपोजिट है।
opposite direction में हो जाता, समझ आ रहा है? उसके अपोजिट हो जाता। Q bar will be a vector whose direction is same as that of P bar. क्या बोला मैंने? अगर मैं इसको दो से मल्टीप्लाई, इसके पॉजिटिव स्केलर नंबर से मल्टीप्लाई करता हूं तो क्या इसका डायरेक्शन और इसका डायरेक्शन सेम नहीं है? सिर्फ मैग्नीट्यूड चेंज हो गया ना, that of P bar and magnitude is S times the magnitude of P bar. तो P बार का मैग्नीट्यूड कितना है? चार है, तो Q बार का कितना होगा? इसका कितना गुना होगा? दो गुना होगा। तो वैसे यहां पर P बार का मैग्नीट्यूड P है, Q बार का मैग्नीट्यूड P के मैग्नीट्यूड के कितना गुना रहेगा? नहीं नहीं, वो तो दो तो नंबर लिया था, यहां पर अपने सिंबॉलिकली बोला ना, तो S टाइम्स। देखो यहां पर magnitude is S times, magnitude is that of P bar. समझ गए? तो इसका अगर एक्सप्लेनेशन आएगा तो इसमें से इतना लिख देने का। क्या? अरे नहीं रे भाई, P बार का मैग्नीट्यूड होता है ओनली P, Q बार का मैग्नीट्यूड होता है ओनली, या मॉड ऑफ P बार भी बोल सकते हैं। तो इसका मैग्नीट्यूड इसके मैग्नीट्यूड के कितना टाइम्स होगा? S टाइम्स होगा। डायरेक्शन सेम होगा, मैग्नीट्यूड S टाइम्स होगा। डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड, ये S मतलब कोई नंबर आएगा वहां पर, जैसे मैंने आपको यहां पर लिख दिखाया ना एग्जांपल, तो S कोई नंबर आएगा आपका स्केलर मल्टीपल। समझ आ रहा है? ओके, तो बहुत ही सिंपल है। बेसिकली कोई वेक्टर को अगर स्केलर नंबर से मल्टीप्लाई किया जाएगा, मैग्नीट्यूड बदल जाता है, लेकिन डायरेक्शन क्या रहता है? सेम रहता है। Now addition and subtraction of two vectors. अब this is very very important. दो वेक्टर को हम लोग किस तरीके से ऐड किया करते हैं? देखो हमारे पास अगर दो वेक्टर एक दूसरे के पैरेलल है या एंटी पैरेलल है तो दिक्कत नहीं है। पैरेलल है तो डायरेक्ट ऐड कर दो, एंटी पैरेलल है डायरेक्ट सब्ट्रैक्ट कर दो। क्या बोला मैंने? एडिशन सब्ट्रैक्शन के रूल समझो। अभी अगर दो वेक्टर ऐसे हैं, ये एक वेक्टर और ये एक ऐसा है, इनके बीच में कुछ एंगल बन रहा है, तब आपको फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। दो वेक्टर को डायरेक्टली ऐड और सब्ट्रैक्ट कब कर सकते हैं? जब पैरेलल हो। और तो एक काम करते हैं हम लोग, एक जनरल फॉर्मूला निकालते हैं एडिशन सब्ट्रैक्शन का। एडिशन का पहले बेसिकली निकाल लेते हैं, फिर हम लोग बात करेंगे कि पैरेलल वाली और एंटी पैरेलल वाली कंडीशन। ठीक है, आइए उसको कर लेते हैं। अभी मैं इसमें से कुछ भी रीड नहीं कर रहा हूं।
इन्होंने पैरेलल और एंटी पैरेलल के लिए डायरेक्ट बताया हुआ है, लेकिन हम लोग क्या करते हैं, पूरा जनरल कंडीशन करते हैं और उसमें एंटी पैरेलल और पैरेलल केस डिस्कस कर लेते हैं। देखो आपके पास एक वेक्टर है, आपके पास ये एक वेक्टर है पी बार, ये एक वेक्टर है क्यू बार, या इधर पी बार ले लेता हूं, इधर पे क्यू बार ले लेता हूं। इन दोनों के बीच में एंगल है थीटा। क्या एंगल है? थीटा एंगल है। अब हमको क्या करना है इस बात को समझिए, पी बार और क्यू बार का रिजल्टेंट फाइंड आउट करना है। रिजल्टेंट किधर होगा बताओ, इनका बीच में होगा ऐसे कुछ, this is your resultant vector. अच्छा, रिजल्टेंट वेक्टर क्या होता है? सम ऑफ इंडिविजुअल वेक्टर होता है। क्या होता है? ये दोनों का रिजल्टेंट है ना ये, तो रिजल्टेंट वेक्टर क्या होगा? इन दोनों का प्लस रहता है। कौन से रूल के अकॉर्डिंग अभी आगे चल के बताऊंगा, समझ आ रहा है? आप क्या नाम है, लॉ ऑफ पैरेललोग्राम भी पढ़ोगे, पैरेललोग्राम लॉ, और उसके बाद triangle law of vector addition पढ़ोगे, तो triangle law of vector addition से भी इसको बता सकते हो, पैरेललोग्राम उससे भी कर सकते हैं।
Triangle law
मैथ्स ये है भाई वेक्टर अलजेब्रा, तो मैथ्स में आगे क्या मैथ्स ही कर रहे हैं अपन फिसिक्स में। हाँ
sir resultant को मतलब कैपिटल आर से डिनोट करते हैं।
हाँ, स्मॉल आर पोजीशन वेक्टर बताया जाता है, ठीक है। अच्छा, this is your capital R bar is equal to P bar plus Q bar, ठीक है। अब इसका जब हम लोग पैरेललोग्राम का ये फॉर्मूला करेंगे ना, ठीक है, पैरेललोग्राम, तो वहां से आपका आर का फॉर्मूला आने वाला है under root P square plus Q square plus two P Q cos theta. अब इसका ना यहां पर एक, एक बड़ा डेरिवेशन करना है अपने को, लेकिन इसका एक शॉर्टकट करते हैं अपन। क्या शॉर्टकट होगा सुनो, ये डायग्राम अच्छे से समझना, ये शॉर्टकट बता रहा हूं मैं आपको। हाँ, अपने को स्टेट बोर्ड में इसका शॉर्टकट नहीं बताया गया है। इसका क्या नाम है, पैरेललोग्राम लॉ के हिसाब से, पैरेललोग्राम, वहां से अपने को पूरा डिराइव करना है इसका आर का जो फॉर्मूला मैंने बताया ये वाला, ठीक है। और इसको बहुत ही शॉर्टकट तरीके से हम लोग कर सकते हैं यहाँ पर, लेकिन उसके लिए आपको क्या करना होगा सुनो, आपको ये वाली लाइन को आगे बढ़ाना है, ठीक है, और यहां से आपको परपेंडिकुलर ड्रॉ खींचना है, परपेंडिकुलर खींचना है। इतना समझ आ गया? थोड़ा सा एक मिनट, हाँ इसको सही करता हूं मैं।
ओके, इधर सुनो क्या किया हमने, ये हमारा है पी बार, ये कौन है, इन दोनों के बीच का एंगल है थीटा, और आपका है बच्चों ये वाला आर बार, ठीक है। तो हमने क्या किया, क्यू बार को सेम सेम यहां पर पैरेललोग्राम बनाने के लिए, ठीक है, इसको आगे ले गया यहां पर, और ये पी बार का एक यहां पर लेकर आया सेम वेक्टर वहां पर, तो ये क्या बन गया, पूरा एक पैरेललोग्राम बन गया, ठीक है। अब आगे सुनो, मुझे अगर ये आर बार का मैग्नीट्यूड निकालना है, क्या निकालना है, तो मुझे सबसे पहले ये आर बार जिस ट्रायंगल में आ रहा है वो एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाना पड़ेगा। क्या बनाना पड़ेगा? ओके, वो कैसे बनेगा, तो कैसे बनेगा जरा ध्यान दीजिएगा। इसको आगे बढ़ाया मैंने और यहां से परपेंडिकुलर ड्रॉ करूंगा, तो ये पूरा जो ट्रायंगल आप देख रहे हो क्या बन गया ये, ठीक है, देख पा रहे हो? ओके, इसको आप नाम दे दीजिए ओ ए, ठीक है, बी सी, और इसको नाम दे देता हूं डी। इतनी कहानी समझ आ गई? बोलो। अच्छा, ये वाला एंगल थीटा है, ध्यान दीजिएगा, ये थीटा है, इसको आगे बढ़ाता हूं, ये, ये भी क्या होगा, थीटा होगा। ये बात समझ में आ गई? वही है ना, ये देखो आगे बढ़ाता तो ये भी एंगल क्या हो जाएगा, थीटा हो जाएगा। समझ पा रहे हो? अच्छा, अब मुझे एक चीज बताओ, राइट एंगल ट्रायंगल आपको कितने दिखाई दे रहे हैं यहां पर? दो, एक छुटकू दिखाई दे रहा है ये, और एक ये बड़कू दिखाई दे रहा है। मतलब अगर उसका नाम देखो तो ओडीसी और ये थोड़ा सा एडीसी, नहीं दिखाई दे रहा है, ए डी सी, ये वाला ट्रायंगल। तो दो ट्रायंगल दिखाई दे रहे हैं जो कि राइट एंगल है। कैसे है? राइट एंगल ट्रायंगल। अच्छा, हम लोग क्या करते हैं, सुनो बच्चों, ओ से लेकर ए तक ये मेरा पी बार है, इसका मैग्नीट्यूड क्या होगा? ओनली पी, ठीक है। अच्छा, एडी का मैग्नीट्यूड क्या होगा ये आप कैसे पता कर सकते हैं? पहले आप ये पता करो कि ओबी का मैग्नीट्यूड कितना होगा, ये क्यू बार है तो मैग्नीट्यूड क्या होगा? क्यू। तो अगर ओबी का मैग्नीट्यूड ओ क्यू है, क्यू बार है, ओबी का क्यू बार है तो मैग्नीट्यूड क्यू हो जाएगा। ये वाला भी क्यू बार होगा, मैग्नीट्यूड क्या होगा? ओनली क्यू होगा। तो इसका मैग्नीट्यूड क्या होगा? इसको मैं क्यू बार लिख देता हूं, मैग्नीट्यूड याद रखना लेकिन, ठीक है। अच्छा, मैं इसमें ये पता कर लेता हूं एडी कितना है और सीडी कितना है। क्या पता करना है? एडी और सीडी कैसे पता करेंगे? सुनो, अगर आपके पास कोई राइट एंगल ट्रायंगल है, 90 के सामने वाला आपको पता है इसका मैग्नीट्यूड क्यू है, और ये रहा एंगल थीटा, और आपको थीटा के सामने अपोजिट पता करना है और बगल वाला एडजेसेंट पता करना है। क्या लगाओगे अपोजिट पता करने के लिए? हाँ, आपको हाइपो पता है, अपोजिट पता करना है, हाँ साइन लगाओगे। क्या लगाओगे? तो इधर पे अगर मैं साइन थीटा लगा देता हूं, साइन थीटा होता है अपोजिट, अपोजिट आपका कौन है बच्चों? सी डी ना, ठीक है। तो यहां पर आप क्या लिखोगे? C D upon AC, AC का मैग्नीट्यूड कितना है? क्यू। तो यहां पर क्या आ जाएगा? ये इधर आया तो क्यू साइन थीटा, तो सी डी कितना आया? तो यहां पर मैं लिख देता हूं क्यू साइन थीटा। तो ये वैल्यू आपको पता चल गई। अच्छा, वैसे ही एडी निकाल सकते हो, कैसे? क्या लगाऊं? एडजेसेंट अपॉन हाइपो क्या होता है? कॉस होता है, तो कॉस थीटा लगाते हैं, ठीक है। एडजेसेंट कौन है? एडी है, अपॉन हाइपो यानी वही एसी यानी क्यू, तो आपकी एडी कौन आई? क्यू कॉस थीटा। बोलो समझ आ गया? तो हमको ये मिल गया Q cos theta. I hope ये समझ में आ गया इतना क्या बोला सब, ठीक है। अब हमारे पास एक बड़ा वाला राइट एंगल ट्रायंगल को जरा आप ऑब्जर्व करिए। बड़े वाले राइट एंगल, राइट ट्रायंगल को, राइट एंगल ट्रायंगल को आप ऑब्जर्व कीजिए बच्चों। ओ डी बीच में ये ए है और ये कौन है? सी है, ये 90 है। ये वाला वेक्टर आर बार है, इसका मैग्नीट्यूड सिर्फ आर होगा। अच्छा, ये कितना है? पी बार, इसका मैग्नीट्यूड सिर्फ एडी का मैग्नीट्यूड निकाला ना आपने, अच्छा सी डी भी निकाला हुआ है। अब इस ट्रायंगल में हमको तीनों साइड पता है, इनका रिलेशन निकालने के लिए आप पाइथा लगा सकते हो, पाइथागोरस, ठीक है। याद रखना ये क्या लोगे आप, P plus Q cos theta और ये वाला क्यू साइन थीटा। अब इसमें पाइथागोरस लगा देते हैं। पाइथागोरस क्या होगा बच्चों, ओसी का square is equal to OD square plus CD square, सही है? ओके, मैं ओसी की जगह डायरेक्ट लिख दूं आर स्क्वायर, क्या लिख देता हूं? अच्छा, ओडी की जगह डायरेक्ट लिख दूं P plus Q cos theta का स्क्वायर, और सीडी की जगह डायरेक्ट लिख दूं। अच्छा, इसको ओपन कैसे करोगे आप? ए प्लस बी का whole square, P square plus two P Q, समझ गए? एक मिनट, सॉरी, ये लिखा नहीं क्या मैंने, Q square cos square theta plus, फिर ये लास्ट वाला ये ओपन करके आया इतना, A square plus two A B plus B square, इतनी बात समझी? और ये लास्ट वाला Q square sine square theta. अच्छा, ये लास्ट वाले में दोनों में क्या कॉमन है? Q square common, sine square theta plus cos square theta, समझे? मतलब इधर कॉमन लूंगा तो जो सम करके आएगा वो वन हो जाएगा, यानी सिर्फ क्यू स्क्वायर बचेगा। क्या बचेगा? तो आपका ये रहा P square plus Q square plus two P Q cos theta, this is R square, उधर गया तो रूट, फॉर्मूला बन गया बच्चों हमारा। कैसे आया फॉर्मूला समझ आया? इधर एक शॉर्टकट है कि कैसे आप क्विकली जो रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड निकाल सकते हो। अब आपने को फाइनली ये फॉर्मूला याद रखना है, कोई भी दो वेक्टर हो, उनके बीच में कोई भी एंगल हो, कितना भी एंगल हो, आपको रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड निकालने के लिए ये फॉर्मूला लगाना है। तो क्या फॉर्मूला लगाओगे? ये सुनो, R is equal to under root P square plus Q square plus two P Q cos theta. हो गया? बोलो बोलो जल्दी सुनो। आर, आर क्या है? मैग्नीट्यूड ऑफ रिजल्टेंट वेक्टर। दो वेक्टर का कोई मेरे पास आ रहा है रिजल्टेंट, और दोनों के बीच में एंगल कितना हो? थीटा। तो आप फॉर्मूला क्या लगाओगे? R is equal to under root P square Q square plus two P Q बराबर कॉस थीटा, खत्म हो गया फॉर्मूला। अंडरस्टूड? ये एक जनरल फॉर्मूला है, दो वेक्टर ऐड होंगे तो उनका रिजल्टेंट क्या आएगा, उसका फॉर्मूला है। अब देखो एडिशन हमारे इसमें सिंपल अलजेब्रा में कितना आसान होता था, डायरेक्ट दो नंबर को ऐड कर दो, लेकिन यहाँ पर वेक्टर में ऐसा नहीं होगा, वेक्टर में इन दोनों के बीच का एंगल मैटर करेगा, ठीक है। अच्छा अब सुनो, अब सिचुएशन डिस्कस करते हैं, केसेस डिस्कस कर लेते हैं। इसके अंदर और भी है रिजल्टेंट का डायरेक्शन, लेकिन वो अपन डेरिवेशन में बात करेंगे, ठीक है। अभी मुझे एडिशन सब्ट्रैक्शन पे बात करना है तो मैं उसी पे बात कर रहा हूं सिर्फ। आर का फॉर्मूला सबको याद हो गया कि नहीं? अच्छा बच्चों, ये हमेशा पी बार और क्यू बार ही नहीं होगा, ठीक है। अभी हो सकता है फोर्सेस के बारे में बोल रहे हैं तो ये एफ वन बार और ये क्या हो जाएगा एफ टू बार, तो रिजल्टेंट आपका एफ हो जाएगा। रिजल्टेंट क्या हो जाएगा, एफ वन और एफ टू का रिजल्टेंट एफ, समझे बात को? अच्छा तब फॉर्मूला क्या बनेगा, F is equal to F one square plus F two square plus two F one F two cos theta. क्या बोल रहे तू? सभी बच्चे कोई भी आ सकता है। अगर ये ए और बी बना दे, ए बार और बी बार, क्या बनेगा फॉर्मूला? Are बार का आर का ही फॉर्मूला बना दो, A square plus B square plus two A B cos, समझ गए? ओके, आप थोड़ा सा केसेस डिस्कस कर लेते हैं, आपको फॉर्मूला याद हो गया बच्चों। इसका डेरिवेशन मैं अभी करवाऊंगा आगे चल के, लेकिन ये शॉर्टकट तरीका मैंने आपको बता दिया। सुनो, हमारे पास आर का फॉर्मूला क्या है, अभी हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, हमारे पास फॉर्मूला है स्पेशल केसेस, ठीक है। तो यहां पर केस वन, ए केस वन क्या है, पी बार और क्यू बार एक दूसरे के पैरेलल है। इसका क्या मतलब होता है मैथ्स की भाषा में? P bar Q bar are parallel to each other, मतलब कैसे होंगे? ये रहा पी बार और ये रहा आपका, या ऊपर बना दो। आप बताओ इन दोनों के बीच में एंगल कितना होगा? अबे क्या कौन सा मैथ्स पढ़ रहा है तू? जीरो नाइनटी कैसे दिखाई दे रहा है तेरे को? पैरेलल है ना। अरे दो लाइन, ए इधर देख, इधर, ये दिस इज परपेंडिकुलर, ऐसा रहेगा तो एंगल कितना हो गया इन दोनों के बीच में? जीरो। यार क्या सलाद खाएगा ना। थीटा कितना हो जाएगा? थीटा इक्वल टू, अब आर का फॉर्मूला निकाल लेते हैं।
फिर बाद में शॉर्टकट करेंगे, मतलब आपको डायरेक्ट कैसे याद रखना है। फॉर्मूला क्या बना हमारा, पी स्क्वायर थीटा कितना हो जाएगा? अच्छा कॉस जीरो की वैल्यू पता है क्या सबको? कॉस जीरो वन। आपको कोई फॉर्मूला दिखाई दे रहा है? ये कॉस जीरो वन हो गया। हाँ लिखूं क्या वन? जरूरत नहीं है ना, समझ आ गया। हाँ तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो यहां पर लेकिन पी और क्यू है, तो क्या बनाओगे? पी प्लस क्यू का रूट और स्क्वायर क्या हो गया? क्या हुआ? मतलब आर इज इक्वल टू क्या आया? मतलब सुनो, अगर आपको क्या
टू कहाँ पर चलेगा?
कौन सा ये इधर देख, इधर देख, ए, ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला आता है।
अच्छा।
अभी बताने दे मेरे को, अब बताने दे मेरे को, ठीक है। A square plus B square two A B, यही है फॉर्मूला। अब ये दिख रहा है, इससे रिवर्स मार दिया हमने, समझ आ रहा है? ये दिख रहा है, उसका रिवर्स कर दिया, अंडरस्टूड अभी? तो स्क्वायर रूट और रूट स्क्वायर क्या हो गया? कैंसिल हो गया, समझ गए? बचा क्या? ये सुनो, आर का फॉर्मूला क्या है shortcut? Directly P plus Q. इसका क्या मतलब है? अगर दो वेक्टर पैरेलल हैं तो अगर उनका मैग्नीट्यूड पता है, फॉर एग्जांपल ये, ये तीन है और ये चार है, तो रिजल्टेंट क्या आ जाएगा? डायरेक्टली सेवन आ जाएगा। नहीं समझे बात को? आपको कुछ सॉल्व ही नहीं करना है, आपको शॉर्टकट पता है। पैरेलल वाले के लिए क्या शॉर्टकट बन गया हमारे लिए? मैग्नीट्यूड को डायरेक्ट ऐड कर दो, अंडरस्टूड? ओके, आगे सुनो, केस टू।
सर डेरिवेशन पूछते हैं एग्जाम में?
हाँ डेरिवेशन आता है एग्जाम में क्या? हाँ तो वो नहीं नहीं रुको, ये सब आएगा दोबारा वापस से मैं बता दूंगा वहां पर। ये अभी मैं एडिशन सब्ट्रैक्शन बताना है मुझे जो वहां पर थियरी में लिखा हुआ है, तो आप पढ़ोगे और ऐसे समझ में आ जाएगा, क्योंकि वो मेरा एक केस है इसका। केस टू करते हैं बच्चों, केस टू। केस टू में देखो मैं क्या बोल रहा हूं, पी बार और क्यू बार एक दूसरे के कैसे हैं? हाँ परपेंडिकुलर हो गए। कैसे हो गए ये? परपेंडिकुलर। मतलब अगर पी बार आपका ऐसा है तो क्यू बार आपका इधर है। अब ये केस में आपका थीटा कितना हो जाएगा? अब आगे सुनो, कॉस 90 कितना होता है? कॉस 90 कितना होता है? चुप रे। अभी कॉस जीरो भी वन बोला, कॉस 90 भी वन बोलेगा।
Zero into two P Q, खत्म हो गया वो टर्म, थर्ड टर्म गायब हो जाएगा, यहां पर क्या बचेगा? फर्दर ये सॉल्व होगा नहीं। तो अगर दो वेक्टर परपेंडिकुलर है तो आपका रिजल्टेंट क्या करोगे? रिजल्टेंट निकालने के लिए अंडर रूट में दोनों का स्क्वायर का सम करोगे। मतलब फॉर एग्जांपल अगर मैं आपको यहां पर ये दो वेक्टर जो है, एक का वैल्यू दे दूं आपको थ्री और दूसरे का दे दूं फोर, और दोनों परपेंडिकुलर है, समझ आ रहा है? तो आपको पता है under root three square plus four square, nine plus sixteen, twenty five का स्क्वायर रूट फाइव, रिजल्टेंट फाइव आ जाएगा। कुछ आ रही है समझ में? परपेंडिकुलर रहेगा तो क्या शॉर्टकट है? Under root P square plus Q square है। पैरेलल रहा तो directly at P plus Q. Case three बात कर लेते हैं अभी। केस थ्री क्या है बच्चों? ये इधर सुनो, पी बार और क्यू बार, इधर वर्ड्स में लिख देता हूं, इसका सिंबल नहीं है। एंटी पैरेलल, इसका मतलब अगर डायग्रामेटिकली बताऊं तो ऐसे पी बार और यहां पर क्या रहेगा? क्यू बार। इन दोनों के बीच का एंगल कितना होगा बताओ? अबे एंटी पैरेलल है, आपकी एंटी प्यारे लाल है, एंटी पैरेलल, अंकल प्यारे लाल हो सकते हैं। ये एंटी पैरेलल क्या होंगे एंगल? देखो 180, कितना एंगल होगा? 180। अब आपको कॉस 180 पता है कितना होता है? कितना होता है? लात मार। कॉस 180 होता है माइनस वन। कितना होता है? याद रखिएगा। ये किसका फॉर्मूला बनेगा? यानी P माइनस क्यू का होल स्क्वायर। अच्छा एक और बात, एक और बात सुनो, आपको यहां पर मॉड भी लगाना है क्योंकि आपको पता नहीं पी बड़ा है कि क्यू बड़ा है, आपको बड़े में से छोटा निकाल देना है मैग्नीट्यूड निकालने के। समझ आ रहा है? तो डिफरेंस आएगा। आप ऐसे भी बोल सकते हैं, मॉड मत लगाओ, आप लिख दो पी डिफरेंस क्यू, इसका मतलब माइनस होता है। तो डिफरेंस इसलिए बोल रहा हूं कि जो बड़ा होगा वो छोटा, उसमें से माइनस कर देना। फॉर एग्जाम्पल क्यू बड़ा है तो क्यू माइनस पी करना, और पी बड़ा है तो पी माइनस क्यू करना। समझ आ रहा है? अच्छा सुनो, ये मैग्नीट्यूड है ना, तो आप मैग्नीट्यूड सिर्फ नंबर में बात करोगे, आपको उसका साइन नहीं निकालना है। ए अब अब बात को समझो, अब ये तीनों केस याद रखिए आप, ठीक है। अगर पैरेलल हुए दो वेक्टर, मैग्नीट्यूड डायरेक्ट ऐड हो जाएगा, मैग्नीट्यूड क्या हो जाएगा? अच्छा, अगर परपेंडिकुलर हुए तो आर का फॉर्मूला बनेगा under root P square plus Q square. अगर ये एंटी पैरेलल हुए तो डायरेक्टली माइनस कर देना है। कुछ आई बात समझ में? अच्छा, तो अगर मैं सिंपल मैथ्स की बात करूं, सिंपल अलजेब्रा में बात करूं, डायरेक्टली ऐड और सब्ट्रैक्ट आप कब करते हो मैग्नीट्यूड को? पैरेलल रहेगा तो डायरेक्टली ऐड कर दोगे, एंटी पैरेलल रहेगा तो डायरेक्टली माइनस कर दोगे। इसके अलावा कोई एंगल है, जैसे थीटा वाला भी आपको 90 वाला भी पता है, 90 वाले में under root P square plus Q square. इसके अलावा कोई एंगल है तो फिर आपका आर का जो फॉर्मूला है वही लगाना। फॉर एग्जाम्पल 30 है तो आप कॉस 30 लिखोगे, मतलब ये वाला फॉर्मूला लगाने का। केसेस के अलावा कोई है तो क्या करोगे? जनरल फॉर्मूला लगाओगे। अंडरस्टूड? मतलब यहां पर वेक्टर एंगल पे डिपेंड कर रहा है। किस पे डिपेंड कर रहा है? वेक्टर का एडिशन जो है किस पे डिपेंड कर रहा है? अगर एंगल बदल जाएगा तो इनका एडिशन क्या हो जाएगा? बदल जाएगा। अभी मान लो मैं आपको नंबर देता हूं, जैसे थ्री और फाइव ही बात कर देता हूं, किधर गया? थ्री और फाइव वाला मैंने बताया था ना अभी सॉल्व करके आपको, आपने बताया था आंसर पांच आएगा। परपेंडिकुलर में इनका रिजल्टेंट कितना आ रहा था? तीन और पांच का, तीन और चार का कितना आ रहा था? पांच आ रहा था। अच्छा, अगर दोनों पैरेलल हुए तो तीन और चार सात आएगा, कितना आएगा? अच्छा, एंटी पैरेलल हुए तो वन आएगा, तीन और चार का डिफरेंस एक आएगा ना, माइनस करें, चार में से तीन निकाल दोगे। अच्छा, अब मैं एक और यहां पर चीज बता देता हूं आपको, दो वेक्टर ऐड होकर मैक्सिमम कितना वैल्यू बनाएंगे और मिनिमम कितना बनाएंगे, मैक्सिमम और मिनिमम। तो मैक्सिमम मिनिमम कैसे निकलेगा? देखो ये मिनिमम वाला है, ये क्या है? ये आर की मिनिमम वैल्यू बताता है, डायरेक्ट सब्ट्रैक्ट करोगे और डायरेक्ट ऐड करोगे ये क्या बताएगा? आप याद करो, अगर मैं तीन और पांच नंबर, तीन और चार नंबर देता हूं आपको, ठीक है, इसमें कितना आएगा? तीन और चार सात आ जाएगा, इसमें कितना आएगा? एक आएगा, और नब्बे में कितना आएगा? पांच आएगा। मैक्सिमम कितना किसमें आया?
पैरेलल में सेवन आया, सेवन फाइव और वन। सबसे मिनिमम किसमें आया? माइनस वाले में। मतलब दो वेक्टर का एडिशन जो है ना बच्चों, उसका जो नंबर आएगा वो मिनिमम और मैक्सिमम के बीच में होगा। क्या होगा? मिनिमम और मैक्सिमम के बीच में होगा। अब इस पे बहुत सारे कॉम्पिटेटिव में हम लोग ने सवाल किए हुए हैं नीट वालों ने, है ना। मैक्सिमम मिनिमम नहीं मालूम, नंबर दिया जाता है, बोलता है कि इनमें से बीच में कौन लाए नहीं करेगा या करेगा, ऐसा भी सवाल आ सकता है, ठीक है। तो आर की जो वैल्यू है ना बच्चों, वो ध्यान रखिए किससे छोटी हो सकती है और किसके बराबर हो सकती है। पी प्लस क्यू, ठीक है, आ, इनके बराबर हो सकती है और छोटी हो सकती है, और पी डिफरेंस निकाल रहा हूं या पी माइनस क्यू लिख लेता हूं और इधर मॉड लगा देता हूं। ये आपकी कौन सी वैल्यू है बच्चों? मिनिमम। ये कौन सी है? तो आर की वैल्यू मैक्सिमम मिनिमम के बराबर हो सकती है या उनके बीच में हो सकती है, उससे ज्यादा या उससे कम नहीं हो सकती। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं एक वेक्टर आपको दे दूं, पी बार आपका कितना है? फोर है। कितना है? फोर, और साथ में कोई यूनिट वेक्टर है, मान लो यूनिट वेक्टर लिखता P pack, P cap, Q bar मान लो थ्री क्यू कैप, ऐसे दे देता हूं। तो इनका जो एडिशन होगा रिजल्टेंट वेक्टर मिलेगा। वो रिजल्टेंट क्या क्या हो सकता है, कितने से कितना हो सकता है। तीन और चार को डायरेक्ट ऐड कर दो, बोले जल्दी फटाफट से। अच्छा इधर पे आ, हाँ ठीक है, तीन चार सात और चार में से तीन निकाल दो, यानी वैल्यू कहां से कहां हो सकती है आर की? एक से सात हो सकती है, एक से कम नहीं हो सकती, सात से ज्यादा नहीं हो सकती। समझे नहीं? बोलो बोलो। एक से कम नहीं हो सकती और सात से नंबर कुछ और भी हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको थर्टीन दे देता हूं यहां पर, यहां पर आपको फाइव दे दिया, अब बताओ कहां से कहां रेंज करेगा इसका? माइनस कर दिया तो आठ हो गया और प्लस कर दिया तो बराबर, मतलब आठ से लेकर अठारह तक हो सकती है, आठ से कम नहीं हो सकता है, अठारह से ज्यादा नहीं हो सकता है। रेंज समझ में आ गया? ये सब अंदर की कहानी थी।
पहले आप बताएँगे अभी आर का फॉर्मूला कितने बच्चों ने याद कर लिया? दो वेक्टर का एडिशन जो रिजल्टेंट वेक्टर होता है उसका मैग्नीट्यूड क्या होगा? अंडर रूट। जनरल फॉर्मूला याद करना है, P square plus Q square plus two P Q cos theta. कैसे याद करेंगे इसको? P square plus Q square plus two P Q cos theta, root के अंदर रहेगा। समझ गए? केसेस भी तीन केस आप याद रखिए डायरेक्टली। पैरेलल वाले में क्या करोगे? डायरेक्ट ऐड कर देंगे। एंटी पैरेलल में क्या करोगे? डायरेक्ट सब्ट्रैक्ट कर देंगे। पूछ क्या रहा हूं वो देखो, लाइन से क्या कर रहा है वो नहीं बात करो, पूछ क्या रहा है, डायरेक्ट माइनस कर दोगे। परपेंडिकुलर होगा तो under root P square plus Q square. समझ गए? ओके, अब इधर आ जाते हैं। अब ये पूरा थियरी आपको समझ आएगा, कहानी हो चुकी है। The addition और subtraction of two और more vectors of same type. और एक बात ध्यान रखना, कौन से वेक्टर, कौन से वेक्टर आपस में ऐड सब्ट्रैक्ट हो सकते हैं सेम टाइप के। सेम क्या मतलब? फोर्स है तो फोर्स से ही ऐड होगा, एसेलरेशन है तो एसेलरेशन से ही ऐड होगा, वेलोसिटी है तो वेलोसिटी से ऐड सब्ट्रैक्ट होगा। समझ गए बात को? सेम टाइप का मतलब ये है describing the same physical quantity, same physical quantity describe करें, give rise to single vector. तो दो वेक्टर को ऐड करके एक नया वेक्टर बनेगा सिंगल वेक्टर, और such effect of single vector is same as that of net effect of vector. मैंने आपको क्या बताया था, रिजल्टेंट क्या होता है? रिजल्टेंट दो या दो से ज्यादा वेक्टर का इफेक्टिव, मतलब ये दो या दो से ज्यादा मिलकर जो काम करेंगे वो एक अकेला करेगा। समझ आ रहा है? Okay. Is same as net effect of vector which have been added और सब्ट्रैक्ट, जिसको आपने ऐड या सब्ट्रैक्ट किया हुआ है। It is important to understand that only vectors of same type can be added और सब्ट्रैक्टेड। क्या इंपॉर्टेंट है? किसको ऐड और सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं? जो सेम टाइप का हो। क्या मतलब? Which describe the same physical quantity. अगर फोर्सेस है तो फोर्स के साथ ही ऐड होगा, कोई फोर्स है तो, एक्सेलरेशन है तो एक्सेलरेशन के साथ में, वेलोसिटी है तो वेलोसिटी के साथ में, कोई और भी वेक्टर है तो, डिस्प्लेसमेंट है तो डिस्प्लेसमेंट के साथ। जैसे एग्जांपल देखो, एफ वन बार एक फोर्स है, एफ टू बार है, इन दोनों का रिजल्टेंट क्या होगा? F bar which is equal to F one bar plus, ये वेक्टर फॉर्म में ऐसे लिखते हैं, F, F bar is equal to what? F one bar plus इसका मैग्नीट्यूड, इसका मैग्नीट्यूड डायरेक्टली कब ऐड कर सकते हो आप?
पैरेलल होगा। डायरेक्टली सब्ट्रैक्ट कब कर सकते हो? बराबर। और under root F one square plus F two square कब लिखूँगा? जब 90 होगा। या कोई भी थीटा होगा तो फिर फॉर्मूला क्या बनेगा इस एफ का? अंडर रूट, अबे under root F one square plus F two square two F one F two. इसका बच्चों जनरल फॉर्मूला बनेगा एफ बार के मैग्नीट्यूड का।
जब फॉर्मूला लगाएँगे तो एफ बार रहेगा ऊपर वाला वो हट जाएगा।
ये मैग्नीट्यूड है, मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड में बार नहीं होता है, ये वेक्टर है, एफ बार का मैग्नीट्यूड है, समझ गए? ए अब ये पॉइंट पढ़ोगे आराम से समझ आएगा क्या बोलना चाह रहा है। It is easy to find addition of vector A B bar and B C bar having same और अपोजिट डायरेक्शन। सबसे आसान कौन सा है कि अगर दो वेक्टर है आपके पास, दोनों का डायरेक्शन सेम है या अपोजिट है, तो इनका रिजल्टेंट निकालना बहुत आसान है। सेम रहेगा तो डायरेक्ट ऐड कर दोगे, अपोजिट रहेगा तो ये पॉइंट का मतलब समझ में आ रहा होगा ना क्या कहना चाह रहा है, क्योंकि पूरा केस डिस्कस किया हुआ है हमने। Okay, if individual vectors are parallel, तो अभी मान लीजिए ये आपके पास कौन है? ए बी बार, कौन है बच्चों? और उसी के आगे बीसी बार है, मतलब पैरेलल है कि नहीं है? पैरेलल दिख रहा है आपको? ऐसा उठाओ ना, डायरेक्शन सेम है ना, ये वाला ऐसा है, ये ऐसे लेकर आया तो प्यारे लाल नहीं हुआ। ये अगर डायरेक्शन सेम है पैरेलल है, समझ गए? भले आगे पीछे कर दिया हो, पैरेलल ही है। ए, ए से लेकर ये सी बार क्या होगा आपका? ए सी बार क्या होगा? ए सी बार का मैग्नीट्यूड क्या होगा? अच्छा मॉड मतलब समझ आता है ना, तो ए बी बार का मैग्नीट्यूड प्लस डायरेक्ट ऐड कर दोगे। अरे मैग्नीट्यूड ही तो ऐड करना है।
सी का मैग्नीट्यूड ना।
हाँ, ए बी बार का फॉर एग्जांपल नंबर दिया है, ये बोल रहा है चार है, ये बोल रहा है तीन है, ये बोल रहा है चार है, ये तीन है, तो इसका मतलब है कि चार है और ये तीन। मॉड ऑफ ए बी बार यानी ए बी बार की वैल्यू चार, फॉर एग्जांपल बीसी बार की वैल्यू तो चार और तीन कितना हो जाएगा, तो एसी बार का मैग्नीट्यूड डायरेक्टली सेवन हो जाएगा। कुछ आया समझ में? ओके।
और बी सी बार का वो मैग्नीट्यूड नहीं बोलेंगे उसको वैल्यू बोलेंगे।
ए बी बार मतलब it is a vector. A B bar का मॉड लगा दिया मतलब वैल्यू, मैग्नीट्यूड, समझा? हाँ तो वही तो निकाल रहे हैं। ए सुनो, ए बच्चों ध्यान दो यहां पर, अगर दो वेक्टर कैसे हैं एंटी पैरेलल, फॉर एग्जांपल ये आपके पास है ए बी बार, कौन है ये, कौन है ए बी बार और ये कौन है, आपको कैसे दिखाई दे रहे हैं? एंटी पैरेलल है। एंटी पैरेलल वाला मैग्नीट्यूड क्या करते हैं डायरेक्टली, अगर आपको इसकी वैल्यू दे दूं मैं चार और इसकी वैल्यू दे दूं तीन, तो आप डायरेक्टली क्या करोगे, चार में से तीन निकाल दोगे, आंसर आ जाएगा। देखो कैसे लिख रहे हैं, फॉर्मूला ऐसे बना रहे हैं लेकिन एक्चुअल में नंबर कैसे सॉल्व होगा। ये आ जाएगा आपका चार, ये क्या हो जाएगा तीन। अच्छा इसको मॉड क्यों डाला हुआ है, फॉर एग्जाम्पल ये कम होता और ये ज्यादा होता तो नेगेटिव आता, तो उसको पॉजिटिव कर देते हैं। इसलिए मैं डिफरेंस बता रहा था कि बड़े में से छोटा निकालना हमेशा, क्या करोगे, बड़े में से छोटा निकाल, तो चार में से तीन निकाल दिया, एक बचेगा। तो ये एसी बार का क्या आ गया मैग्नीट्यूड। ऑलरेडी केस में डिस्कस कर चुके हैं। तो यहां पर इन्होंने पहले सिर्फ स्पेशल केस डिस्कस किया हुआ है, जबकि कैसे करना चाहिए, रिजल्टेंट आर बार को पूरा एक्सप्लेन करके फिर वहां पर केस में बता देना चाहिए कि पैरेलल में ऐसा करेंगे, एंटी पैरेलल में ऐसे करेंगे, 90 में ऐसा करेंगे, कोई और एंगल रहा तो ऐसा करेंगे।
सर अगर बी सी बड़ा होता तो फिर ए बी की जगह बी सी लिखते।
नहीं इधर मॉड डाला हुआ है ना, तो फॉर एग्जाम्पल अगर ये चार होता है तीन होता, थ्री माइनस फोर कितना आता, माइनस वन, उसका मॉड मतलब वन ही हो जाता। समझ आ रहा है? ओके, ए इधर आ जाओ, कुछ एग्जाम्पल दिया गया है यहां पर, आ जाओ इसको समझते हैं। बच्चों यहां देख रहे हो क्या आप सभी बच्चे, मेरे पास ये ए बी बार है और ये कौन है, बी सी बार। बताओ ये दोनों वेक्टर कैसे हैं, पैरेलल होते हैं तो क्या कर सकते हैं हम लोग? अच्छा अगर मैं आपसे पूछूं एसी बा, ए बी बार है फिर बी सी बार है, एसी बार क्या होगा, मतलब दोनों का रिजल्टेंट क्या होगा, एसी बार का मैग्नीट्यूड क्या होगा? डायरेक्टली ऐड कर दिया ना आपने, क्यों क्यों पैरेलल था, क्या था ये? तो बेसिकली क्या हुआ कि ये वाला वेक्टर इधर आ गया सामने और ये दोनों मिलकर ये बड़ा वेक्टर बन गया। समझ आ रहा है? तो पांच और ये बारह कितना हो गया, पांच और सात, सॉरी पांच और सात कितना हो गया आपका बारह। अंडरस्टूड? कोई दाऊद भाई यहां तक? अच्छा दूसरा एंटी पैरेलल वाला भी चेक कर लो, ये कितना है ग्यारह, ए से लेकर बी, फिर बी से सी रिवर्स में आ रहा है, बराबर है। अच्छा ये दोनों कैसे वेक्टर है, पहला दूसरा Anti parallel. Anti parallel को आप डायरेक्टली क्या कर सकते हो? तो इन दोनों का रिजल्टेंट, यानी अगर मैं आपसे ए से सी पूछूँ तो क्या हो जाएगा। और थोड़ा सा फिजिकल सिग्निफिकेंस भी बताता हूँ। अगर ये वाले वेक्टर को आप उठा के यहाँ लेके चले गए बच्चों, ठीक है, ध्यान दीजिएगा क्या बोल रहा हूँ, ठीक है, ये वाला अगर यहाँ लेके चलो तो बी से सी फॉर एग्जाम्पल यहाँ पहुँचे आप, सॉरी सी सी, ए से बी आप फोर्स लग रहा है आपका 11 न्यूटन, और बी से सी कितना लग रहा है, तो ए टू सी कितना लगेगा ये वाला, समझ गए नहीं? या ऐसे समझाता हूँ रुको। ये एक ऑब्जेक्ट है आपके पास, यहाँ पर फोर्स लग रहा है इस डायरेक्शन में आ, 5 न्यूटन, कितना लग रहा है, और इस डायरेक्शन में लग रहा है 11 न्यूटन। आपको पता है ज्यादा कहाँ लग रहा है? अच्छा, यहाँ पर रिजल्टेंट फोर्स कितना लगेगा, क्योंकि 5 अपोजिट डायरेक्शन में लग रहा है, यहाँ 11, तो 11 में से 5 माइनस कर दो तो यहाँ पर 6 न्यूटन लगेगा। कितना लगेगा? That is the resultant. समझ आ रहा है? तो अपोजिट वेक्टर, अपोजिट वेक्टर रहेंगे तो डायरेक्टली सब्ट्रैक्ट कर देने का, और ये उसका रिजल्टेंट। बोलो समझ गया? अच्छा आप आगे सुनो, ए आप triangle law of vector addition is very very important law. आपका जब भी ये चैप्टर अगर आपको आएगा तो ट्रायंगल लॉ पूछना ही पूछना है उनको। ट्रायंगल लॉ है, और जब ज्यादा मार्क्स के लिए आता है तो आपको पैरेललोग्राम का यहाँ पर एक डेरिवेशन है इस चैप्टर में, वो भी पूछेगा। समझ आ रहा है? आ जाओ इसको करते हैं, बहुत सिंपल है, लेकिन आपको थियरी पढ़ने से पहले आपको इसको मैथमेटिकल एक्सप्रेशन समझना बहुत जरूरी होगा, तभी थियरी समझ आएगा। इधर आ जाओ, ये मेरे पास ये दो वेक्टर है, एक ए बार है और एक क्या है, B bar. This is A bar, this is A bar, B bar, ये दो वेक्टर है। एक बात और ध्यान रखना, वेक्टर को आप क्या कर सकते हो, मूव कर सकते हो, लेकिन उसका डायरेक्शन चेंज नहीं करने का। क्या नहीं चेंज कर सकते आप? उसको यहाँ बैठा हुआ है, इसको ऐसा खसका के आगे ले जा सकते हो, ठीक है। तो अब मैं क्या करने वाला हूँ सुनो, triangle law of vector addition में मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पर बता दूँ, क्योंकि यहाँ पर मैं मूव कर सकता हूँ इसलिए। ये आपके पास कोई वेक्टर है ए बार, ए, ये आपके पास दो वेक्टर है, अपना अकेले अकेले घूम रहे हैं, इसको ऑर्डर में ले लो पहले। ये ऑर्डर में लेने का मतलब क्या है? नहीं, टेल से टेल कब मिलाते हैं? जब एंगल पता करना हो उनके बीच का। ट्रायंगल ऑफ Vector Addition में ऑर्डर में लेने का मत-, मतलब है पहला वाला वेक्टर है उसका हेड, देखो ये एरो है ना, इसको हेड बोलते हैं और इसको क्या बोलते हैं? टेल बोलते हैं। ये पूंछ है और ये सर है, बराबर ना? ओके, दूसरे, दूसरे एरो का जो टेल है वो पहले वाले के हेड पे लगा देना है, तो ये ऑर्डर में लेना कहते हैं इसको। समझ आ रहा है? ओके, तो मैं क्या करता हूं, इसको यहां ले लिया, इसका मतलब क्या कर दिया हमने, ऑर्डर में ले लिया। तो A bar and B bar are taken in order, समझ गए? अच्छा, अब इनका जो रिजल्टेंट होगा, रिजल्टेंट होगा दैट विल बी, कहां से कहां ड्रॉ करते हैं? पहले तो इनका डायरेक्शन ऐसा है ना, ऐसा। रिजल्टेंट वेक्टर कैसे ड्रॉ करते हैं? पहले की पूंछ से दूसरे के हेड पर ऐसे ड्रॉ करना है। कैसे ड्रॉ करना है? पहले की पूंछ से। ये कौन हो जाएगा पता है आपका? या रिजल्टेंट को आप यहां पर अभी फिलहाल फॉर एग्जांपल सी बार लिख दिया मैंने, क्या लिख दिया? आप सुनो, ए आपका ये जो रिजल्टेंट वेक्टर है वो A bar triangle of Vector Addition क्या है कि जब आप दो वेक्टर को ऑर्डर में लेते हो और ऑर्डर में लेने के बाद ये एक ट्रायंगल के दो साइड बता रहे हैं, क्या बता रहे हैं? दो साइड बता रहे हैं। तो जो रिजल्टेंट वेक्टर होगा वो ट्रायंगल का थर्ड साइड होगा। क्या होगा? पहले दो साइड कौन बताएंगे? दो वेक्टर। समझ आ रहा है? ए बार और बी बार। अच्छा, एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज ये है कि ये सेम टाइप के होना चाहिए। सेम टाइप का क्या मतलब होता है बता चुका हूं। सेम फिजिकल क्वांटिटी होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल ये अगर फोर्स है तो ये भी फोर्स, ये अगर एक्सेलरेशन है तो ये भी, ये वेलोसिटी है तो ये भी, ये मोमेंटम है तो ये भी। नहीं आ रही बात समझ में? अच्छा, रिजल्टेंट मिलेगा वो भी वही मिलेगा। हाँ, नहीं आ रही बात समझ में। फोर्स और फोर्स का रिजल्टेंट फोर्स आएगा, एक्सेलरेशन और एक्सेलरेशन का भी एक्सेलरेशन ही आएगा, तो सेम फिजिकल क्वांटिटी मिलने वाला है। अच्छा, ये ट्रायंगल का थर्ड साइड रिप्रेजेंट करेगा drawn from tail of first vector to the head of second vector. ऐसे बोलना है आपको जब जनरली आप डिफाइन करोगे तो। या starting from Starting point of the first vector to the ending point of, समझ आ रहा है, या फाइनल पॉइंट ऑफ, तो अलग-अलग तरीके से डिफाइन कर सकते हैं। अब हमको जो टेक्स्ट बुक में दिया गया है उसके अकॉर्डिंग, उसके अकॉर्डिंग ये लॉ को किस तरीके से याद किया जाएगा। अच्छा, और एक इसका एक्सप्रेशन कैसे लिखेंगे, आपका जो रिजल्टेंट होगा सी बार, वो ए बार प्लस बी बार के बराबर हो, ये एक्सप्रेशन हो गया। अच्छा, अब मैं थोड़ा सा इसमें चीजें बदल बदल के देता हूं, आपको ऐसा इक्वेशन बनाना है। अगर ये बना लिया तो ट्रायंगल लॉ आपको समझ में आ गया। अच्छा, जैसे इसमें मैं थोड़ा और एक चीज बता देता हूं, ये दो वेक्टर याद रखना कौन से सम होंगे जो सेम ऑर्डर में हो, सेम सेंस ऑफ रोटेशन में होंगे, बोल सकते हैं अपन। ऐसे जा रहा है ना, तो ये दोनों ऐड होगा, और ये वाला अपोजिट में आ रहा है तो ये इक्वल के उस तरफ रहेगा। नहीं आ रही बात समझ में? ठीक है, इसका देखो ये ऐसे जा रहा है और ये ऐसे आ रहा है, तो ये दोनों ऐड होंगे और ये इक्वल के उस तरफ होगा। अभी ऐसे ही मैं दूसरा सिचुएशन बता देता हूं, अभी रुक समझेगा तेरे को। ये मान लीजिए एक वेक्टर है पी बार, कौन है ये? पी बार। ये वेक्टर है क्यू बार, ठीक है, और ये वेक्टर है आपका, इधर पे आपको ट्रायंगल ऑफ Vector Addition लगा के इक्वेशन बताना है।
Q bar is Q bar is equal to P bar.
क्या? P bar is equal to, गलत है,
Q bar is equal to
गलत है, हाँ अच्छा ठीक है, एक बार चल जाएगा तेरा। हाँ क्या पी बार, रुको रुको सुनो, कौन से वेक्टर ऐड होंगे जो ऑर्डर में होंगे?
P Q
ये दोनों ऑर्डर में है और ये अपोजिट में आ रहा है, तो आपका इक्वेशन बनेगा Q bar is equal to, पहले ये, ये, ये ऑर्डर में समझ आ रहा है आपको? ऑर्डर वाला कैसे पहचानोगे? एक एरो के बाद कंटिन्यू दूसरा एरो आगे की तरफ जा रहा होगा, समझा?
sir जिससे टेल से स्टार्ट होगा वो पहला है।
हाँ
आर के टेल से स्टार्ट होना क्यू तो
हाँ, तो ये, ये रिजल्टेंट हो गया अपना, तो ये दोनों का सम इसके बराबर होगा, समझा? हाँ, पहले आर बार फिर प्लस, वैसे कम्यूटेटिव होता है, प्लस वाले में आगे पीछे कर दिया तो कोई दिक्कत नहीं होती है, लेकिन ऐसे लिखेंगे। ये समझ आया? ये बोलो बोलो, और सिचुएशन दे रहा हूं रुको।
A bar A bar is equal to B
बोलो बोलो बोलो, इधर ना अपने पास वायर रखा हुआ है, समझे? C bar plus, I hope समझ में आ गया ट्रायंगल लॉ लगाने, समझ आ रहा है? ओके, अब इसका थियरी पढ़ते हैं, आपको अभी ऐसे समझ आएगा, लेकिन लाइन थोड़ा सा बड़ा है, पॉइंट टू पॉइंट अगर समझोगे तो बहुत इजीली याद कर सकते हो। और ये दो मार्क के लिए आता है आपको डेफिनेशन, बड़ा डेफिनेशन,
जनरल फॉर्मूला रिजल्टेंट निकालने के
हाँ, रिजल्टेंट वेक्टर लिखने के लिए। ओके, अब ये रहा, इसको हाईलाइट कर लीजिए बच्चों, टिक मार्क कर लीजिए। इसको मैं रीड करता हूं, यहाँ इफ से लेकर ये लास्ट तक, यहां तक भी कर लोगे तो चलेगा। ये ब्रैकेट में दूसरे लफ्जों में समझाने की कोशिश कर रहे हैं, अपोजिट सेंस। ये ब्रैकेट वाला नहीं याद करो ये चलेगा, वो मतलब समझाना चाह रहा है सिर्फ। पढ़े इसको। अब इसको लिंक करना किससे आप लिंक करोगे, जो अभी हम लोग ने मैंने समझाया। कितने वेक्टर लेना है? दो वेक्टर। कितने वेक्टर लेना है? If two vectors describing the same physical quantity, मतलब दोनों वेक्टर सेम फिजिकल क्वांटिटी होना चाहिए, ठीक है। Are represented in magnitude and direction, दोनों को रिप्रेजेंट किया है, उसका वैल्यू भी और उसका डायरेक्शन भी। By two sides of a triangle taken in order, मतलब ये क्या बता रहे हैं, दो वेक्टर ट्रायंगल के दो साइड बता रहे हैं और उसको भी आपने कैसे लिया हुआ है, ऑर्डर में लिया हुआ है। इधर उधर घूम रहे थे, ऑर्डर में ले लिया, ट्रायंगल के दो साइड बता रहे हैं, समझ गए? अच्छा, देन देयर रिजल्टेंट इज, मतलब इनका रिजल्टेंट क्या होगा इन मैग्नीट्यूड, उसको भी मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन में बताएंगे, by the third side of the triangle. कहां से ड्रॉ करेंगे? पहले की पूंछ से दूसरे के हेड पर। लेकिन सेंस इसका क्या होता है? अपोजिट सेंस होता है। आप डायरेक्टली बोल सकते हैं ड्रॉन इन अपोजिट सेंस। इसको समझाया गया है कि ड्रॉन इन अपोजिट सेंस का क्या मतलब है। From drawn from starting point of the first vector, tail of the first, to the end point of the second vector, मतलब head of the second vector. समझ गए कहानी? नहीं समझे? दोबारा रीड करिए इसको। आपको दो वेक्टर लेना है, समझ आ रहा है, और दोनों का मैग्नीट्यूड और क्या होना चाहिए, डायरेक्शन होना चाहिए, जो कि ट्रायंगल के कितने साइड बता रहा होगा। इसको ऑर्डर में ले लोगे आप, टेकन इन देन इन दोनों का जो रिजल्टेंट होगा वो भी मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन में बताया जाएगा by the third side of the triangle. Draw कैसे करेंगे? ड्रॉन इन अपोजिट सेंस बोल दिए तो पूरा सेंटेंस खत्म हो गया एक ही बार में। और इसका मतलब समझना है तो आप बोल सकते हैं हाँ starting from the first vector, समझ आ रहा है, हाँ, to the end point of the second vector, या drawn from tail of the first vector to the head of second vector, ऐसा भी बोल सकते हो। अंडर-, अंडरस्टूड? ये पूरे की जगह पर सिर्फ अपोजिट सेंस कर दिया ना, डेफिनेशन आसान हो गई। लेकिन अपोजिट सेंस को समझना जरूरी है, सिर्फ अपोजिट सेंस लिख दोगे और आपने समझा नहीं है तो मतलब नहीं है। ठीक है, इसको अभी याद करने की कोशिश करो, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। चलो अभी हम लोग नेक्स्ट क्या करने जा रहे हैं, इसको, इसका प्रूफ आपको करना है। हाँ, जो आगे करने जा रहा हूं, ये याद हो गया क्या सबको? कोई सुनाना चाहेगा? इसको याद करके आना। हाँ, कल अभी क्या इसका एक डेफिनेशन का टेस्ट लूंगा, ओरली पूछ लूंगा मैं इसको, ठीक है। अच्छा अभी सुनो, बताता हूं, अभी ये कुछ प्रूफ करवा लेने दो मेरे को। ये सुनो क्या सवाल पूछेगा, show that vector addition is commutative. ए ऐसा पूछेगा आपको, क्या पूछेगा? शो दैट vector addition क्या है आपका, कम्यूटेटिव है। मतलब ये कि अगर कोई vector p bar plus q bar है तो आप इसको क्या q bar plus p bar लिख सकते हो क्या? ये आपको ग्राफिकली प्रूफ करना है। अभी ट्रायंगल ऑफ vector addition आ गया ना आपको, उसका इस्तेमाल करके हम लोग प्रूफ करके बताएंगे। वो एंगल निकालने के लिए, जब भी आपको एंगल पता करना होगा, टेल से टेल मिला, ए सुनो, ये मेरे पास दो वेक्टर है पी बार और, अच्छा क्या मैं इसके सामने यही वेक्टर ऐसे बना सकता हूं? ओके, क्या इसके सामने मैं ये वाला वेक्टर बना सकता हूं ऐसे? अच्छा आपको पता है इनका रिजल्टेंट किधर होता है? P bar plus Q bar करके रिजल्टेंट इधर आएगा ना, या पी और क्यू का रिजल्टेंट बीच में आएगा कि नहीं आएगा? ये आर बार आ गया, पी बार और क्यू बार का रिजल्टेंट बीच में आएगा, बोलो। अरे दो वेक्टर का रिजल्टेंट बीच में आएगा ना, क्या ऐसे?
नहीं समझ में आया सर।
अरे मैंने इधर ही लिया हुआ है ना यार, वो वहां भी हो सकता है, वो कहीं भी हो सकता है, इधर ही लिया है मैंने, समझा? यहां होगा तो रिजल्टेंट फिर ऐसा हो सकता है, ऐसे हो सकता है, बीच में कहीं भी हो सकता है, लेकिन अगर ऐसे लूंगा तो इजीली पैरेललोग्राम बन जाएगा। अच्छा अभी सुनो, ये इकड़े बगा रे बाबा, हम लोग एक ट्रायंगल कंसीडर कर लेते हैं, नाम दे देते हैं इसको कुछ ओ ए बी और इसको सी दे देते हैं, ठीक है। ये कंसीडर कर लिया हमने। क्वेश्चन में आपको बोला था कि वेक्टर का एडिशन जो है ना ये कम्यूटेटिव होता है। क्या होता है? मेरे पास दो वेक्टर कौन है, पी बार और ये उसका रिजल्टेंट है। अच्छा सबसे पहले आप ट्रायंगल चूज, दो ट्रायंगल दिख रहे होंगे जिसमें आर बार कॉमन है, दो ट्रायंगल दिखाई दे रहे हैं, ओ ए सी ये वाला ट्रायंगल जिसमें आर बार आ रहा है, और ओ बी सी इसमें भी आर बार आ रहा है। तो हम लोग ले लेते हैं इन ट्रायंगल ओ ए सी और इन ट्रायंगल ओ बी। चलो ओ ए सी ट्रायंगल में यूजिंग, सोचो क्या है तलवा, एक मिनट ना, sorry T L V A, sorry Triangle law of vector addition. क्या है ये? तू मन तलवा, ऐसा गाना है ना कुछ। ओके अरिजीत सिंह। ओके, तो यूजिंग तलवा मतलब क्या हो गया? ट्रायंगल लॉ ऑफ। अच्छा, ये वाले ट्रायंगल में triangle law of vector addition लगाते हो तो क्या बनेगा जरा बताओ। ओ ए बार, या आप डायरेक्ट भी लिख सकते हो P bar plus Q bar is equal to क्या होगा, या ट्रायंगल बात कर रहे हैं आप ओ ए सी, तो पहले ऐसे लिखो ओ ए बार। अबे यार तू क्या खोया था क्या?
यही तो सबसे क्या
O A, O A bar plus A C bar किसके बराबर होगा बच्चों? ओ सी बार के। सही है। ये आप वेक्टर को ऐसे ही नाम देना है एरो के हिसाब से। हाँ, जैसे आप ओ ए बार को ए ओ लिखोगे तो गलत हो जाएगा, अपोजिट वेक्टर बात कर रहे हो आप, ओ ए बार ही लिखना पड़ेगा। O to A, A to C, O to C, समझे? अच्छा, ओ ए बार कौन है आपका? पी बार है। इधर आ जाओ, इन ट्रायंगल ओबीसी यूजिंग तलवा, OB bar plus BC bar है ना, सही है। ओबी बार कौन है आपका? क्यू बार। ये कौन है आपका? पी बार है, यही वेक्टर है ना सामने, इसी को उठा लेके गया था। इज इक्वल टू ओसी कौन है? क्या है? क्या है तलवा?
Triangle law for vector addition.
Triangle law of vector addition. अरे ऑफ कहाँ लिखते हो उसमें? क्या नहीं नहीं बोल दिया वीडियो में तुम लोगों को कितने बार। फ्रॉम वन एंड टू दोनों का राइट हैंड साइड बराबर है, लेफ्ट हैंड साइड भी बराबर होगा।
ठीक है।
देयरफॉर, ए देयरफॉर vector addition, लात मारो, इज कम्यूटेटिव सक्सेसफुल।
कम्यूटेटिव प्रूफ करने सक्सेसफुल। ए सुनो सुनो, कम्यूटेटिव का मतलब क्या है? आगे पीछे लिखने का लॉ। आप आगे पीछे लिख पाओगे या नहीं लिख पाओगे? तो हमने प्रूफ कर दिया ना कि अगर दो वेक्टर ऐड हो रहे हैं तो आप उसको आगे पीछे लिख सकते हो। सब्ट्रैक्शन कम्यूटेटिव नहीं होता है, समझ आ रहा है? एडिशन कम्यूटेटिव होता है। इसका ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन से आपने प्रूफ कर दिया, समझ आ रहा है? चलो इसको प्रूफ कर लेंगे सभी बच्चे। हाँ इसको लिखना है जैसा मैंने करा, टेक्स्ट बुक में भी गिवन है लेकिन प्रॉपर, अ, वैसा नहीं है।